वेलकम बैक नाजरीन ची नौरीन सहीबा मैं आपको गुफ्तकू में शामिल करूंगा मुझे यह बताईए का जिसमा बिजली के बिल महिंगे हो गए गैस के बिल महिंगे हो गए हमारी प्रोड़क्त की जो आउटपुट है वो महिंगी हो गई सब्सक्राइब कर चीनी याज महिंगा है डलें आज महिंगी हुई है सबजियां महिंगी हुई है जो पकिस्तान में उखती है फल महिंगे हुए है एक गरीब आदमी जाये तो जाये कहा जी नौरीन सहीबा देके जी पाकिस्तान में 24 लार्जर अकोनलमी दुनिया में इस वकत है और 42 इंटर्म जो है GDP है और फिर आप यह देख लें जो GDP जो ग्रोथ है वो है 3.29 परसन गिर गई है और 5.5 जो है वो इस वकत आप inflation देख लें पहले GDP 5.5 थी आज कल 2.5 हुई भी है बहुत ही कह रही है वहां पे वो हो गई है और 14.56 से ले के 3.92 पर इस वकत है तो आप देख लें कि जब 2020 के एंड पर देख लें उस वकत जो हमारी बेरोजगारी है वो 6.6 पर पहुंच जाएगी और अभी इस वकत जो है 75.7 इस वकत है तो मुझे आप यह बताएं कि जो हमारे इस तरह हलात जा रहे हैं यह किस तरफ हम लोग इशारा कर रहे हैं यह तो चोरियां डिकेटियां बढ़ती जा रही है बढ़ती जा रही है अब यह देख लें कि लोगों तो इसमें 6,000 आप सिर्फ वाटाइटी तोर कर रहे हैं और उसमें ट्वटी बाइस क्रोड़ हमारी है चौबिस क्रोड़ की अबादी हमारी है तो उसमें आप देखे कि किस तरी किसेरी डिकाउंट नी दी द्या उसमें सिरुव दालों पर चिनी पर और आटे पर थोड़ा जो इनके जो इस गौर्मेंट ने जितना कर्ज लिया पाकिस्तान की तरीख में मेरे ख्याल में किसी ने भी नहीं लिया और इसने आते ही एक साल के अंदर इसने नेबर के साथ जितने भी हमारे रिलेशन शिप अच्छे थे वो इसने आके खराब की है उसके लावाई देख ल दीखे से कया तब यहे चीजें देखें क्यूंकि इमरान खशन कभी भी पाकिस्तान के साथ ना कभी वह सिंसूर था ना कभी वह हो सकता है वह पीर्नी के बलबोते पय गैस के बिल भी देने हैं उसने अपनी बाकी जरूरियात की चीजें में करने हैं वो कैसे मैनेज कर सकता है यह अगर दो लाक रपे में यह फुद मैनेज नहीं कर सकता है हमारा जो गेट कीपर एस टाइम रॉयल का उसके बिजली का बिल 26,000 आया है जब मैं आज एंटर हो रहा भी नहीं हो रहा बिल अब यह देखें कि मेरा बच्चा पाँ एलेवन येर ओल्ड है वो मुझे क्वेस्चेन कर रहा है कि मामा इमराण खान जो है वो दो लाक सेलरी में अपना गुजारा नहीं कर सकता जिस को अजिसका घर भी फ्री मीई है बिजली जिसको फ्री ग्रॉसर इमरान खान को ये सोच नहीं आई तो वो देखे ना कि कहां से कहां लोग पहुंच गए हैं अब मुझे तो यही बस रह गया कि आएं सिर्फ जहर की जो जहर है खाने के लिए वो ही मेरे खाल में सब्सक्राइब और नहीं हो खाने आप क्योंकि यह महिंगाई के ओपर तो तरीके से उनको मनाया और सी पैक पर फिर दोबारा तेजी से काम शुरू हो गया इवनके तुर्की ने भी कहा है कि मुझे सी पैक में शामिल कर लें तो आप इसको किस नजर से देखते हैं सी पैक के हो शेख सब गजारी यह है कि सी पैक वो अलहमदोलह ऐसे मुस्बत 126 दिन का धरना दे दिया जमाल डाल रहे थे और दिन राज पपट शो लगाया हुआ था कैसा लीडर है क्या कौम को इसने प्रेगाम दिया था और आज क्या कहां पे जा रहा है वहां फिर वो लेट हुए सो दोजर पंदरा में चैनी प्रेजिएंट का आना अलहमदोलह फि आपकी मोटर वेज दिखे ना ये कराकी से सक्कर और मलतान और लाहूर तक मोटर वेज चल रहे हैं खैबर के जा रही है आप उन लोगों से शेकसा पूछें कि अब वो कहते हैं बही बहावल नगर मलतान हमने जना तो हमाड़ाई घंटे में जा रहे हैं पहले वो पांच- बूटी रिंग रोड खुल चुका है और लोग कहते हैं कि अब हम पचास मिंट में लाहूर से रिंग रोड से होते हुए कामों की गुजरावाले को बताईए कि ये किसने को खोला किसने और काम किसने किया इसके ओपर ये मसूबे अलहमदल्ला सीपैक मिया महमन नवाशी सा और चाइनी गौवंट ने मिल बैठ कर बनाए थे जिन पर अलहमदल्ला सौफिज अमल दरामद हुआ और अनारी साथ की हकूमत आते ही इनके मिनिस्टर आप प्रैमिनिस्टर कहा करें चलो मिस्टर इमरान खान नया जी प्रैमिनिस्टर साब जब गौवंट आती है तो इनक कहा था कि हम सी पैक मनसूब में रिव्यू कर रहे हैं लहाज़ा आप इसको देखेंगे ये और कार्ड है और उनके और कार्ड कहने पर क्योंकि अमेरिका बहादर तो चाहता था हमारी गौवंट मिया नवाशी साब से उनकी दो नराज़िया पहली नराज़िया थी कि जब ह या नवाशी साब अलहमदल्ला थर्ट टैम प्रेमिस से बनते हैं बिलकुल हम से पहले वो पार्टी ने भी कोशिश की खाश थी और मैं समझता हूं कि हमने सी पैक को मकमल किया और सी पैक जो मनसूबे हैं वो इंटरनेशनल कौम के असासे हैं नाट के वो पीटी आई की तर और ने दो साल सी पैक मनसूब को बिलकुल आई इन्होंने साइड पराग़ दिया अब अब काम सलो है लेकर हो रहा है और जो मनसूबे ऐसनिकबाल मिनिस्टर प्लैनिंग ने सी पैक मनसूबों में अलहमदलेक स्पीड दी थी जो शबाशी सामने स्पीड दी थी मैं कहता कि शबाशी सामने थे बतार ची मिनिस्टर प्जाब भई छेजर मेगावार बिजली के मुर्सूबे लगाया और पैदा की तो खान साथ आप ने भी कहा था कि तीन सो साथ डैम जो है हम वो पानी से बिजली के हैं वो खैबर पक्तुनखा में बनाएंगे तो आप तो भई ख खान साथ पांच की मिजए साथ साल हो गया आपकी गौर्मन को उनमें से कोई एकी डैम बन गया हो नहीं बनाएंगे इनकी तरजीहात नहीं है अब यह जो आप कहते हैं कि जो नियाई साथ लगा दिया आप कहरें तरजीहात नहीं वो खाबों में लगाए हैं जो बिलियन ट कुशन ने काम श्रू किया तो इन्होंने वो जनल की रिपोर्ट है वो अडिटर जनल की भी है वो सीनर जनलिस्ट की भी है और वो अवाम की भी है कि वो द्रख्त नहीं लेगे और अब बिलियन ट्रीज का खाता तो आपनी जगापर अब जो बी आटी वहां पर हैं जो अक् कि अपरेल दोजार अठारा में मकमल होना था भी कहां पर वो बीस अबाइस अरब का मसूबा कहां पर नवे अरब का चला गया छे दवा नेगूरिशन की डेड़ दी गई और वहां पर मैं समयता हूं कि वो जंगला कहने वाले उनने वाकिए जंगला बस सर्वस की का वो वो एक द्रियाब बुर्द कर दिया है मनसूबा नवे अरब में से तीस अरब अमराहन की पॉकेट में गया और फिर मैं कहता हूं फिर मैं शेक सब कहता हूं कि खान साब ने जब आए थे आपने अडिशनल चार्ज पंजाब की मीटन करने के लिए परसों तो उन्होंने कहा था कि हाँ हमारी नाहिली नलाइकी भी खान साब हम तो पहले ये अर्ज किया करते थे कौम भी प्लैच जी खान साब आम नलाइक हैं आप डिलिवर नहीं कर सकेंगे और आपने अपनी गलती को माना लेकन सवाल ये है कि गंदम गुदामों से आउट आफ कंट्री एक्सपोर्ट किसने की और आठा चारीस रपै किलो से सत्तर रपै किलो में क्यों फ्रोग्द होता रहा और चीनी जो है जो एटारीस रपै किलो थी आज नवे रपä हान सब आप ने चीनी मैंगे की है आपको युटल्टी स्टोर्स मेश चुने की रात रव नोरीं की предлож गंदम का Profit किसे ने लिया, खुसरोबिक्तियार साहब ने लिया, और चिन्षी का Profit किस की तरफ गया? जगरतरीन की तरफ गया तो इमरानघ की अपने ही बंदफे हैं यह दोनों का नाम नहीं है उस लिस्ट के अंदर उन्हें का नाम क्यों नहीं है यह जो चिनी की पैदावार के पीछे कौन है लेकिन मेरी भैन आप उसाफ दे रहे हैं कि पीपल्स पार्टी ने सिंद्ध में क्या किया है सिंद्ध कंदर ना कुछरा उठाने की आपका देखे जो चिनी का बहरान आया वो किसकी वज़ा से है अब जो है जांगे तरीन उसने इतना ज्यादा पैसा कठा कर लिए उसकी साथ नसले क्या पता नहीं कितनी आने वाली नसले जो है ना उसकी वो उसमें जाएंगी और जो खुसरो बख्तियार साब है वो आये तो थे जी मैं ए पुल ऐसे ही है यह जो जखीरा अंदोजी की जाती है इसके इसके बैक पर बहुत बड़ा ये माफिया है यह कर लेती है और जिनको फाइदा होता है उनको इमरान खान फाइदा पुंचा रहे हैं इस अब इमरान खान कह रहा है जी मुझे पता नहीं है एक टीम बनाई आरे तो जारे कि जब आपका हिसा बाहर के मुझे आपने इतनी जो कंपनिया बना लिया जो मुझे आपके काफी क्लोस फ्रेंड है मैं उनको जानती हूं कभी किसी टॉक्शों में मैं उनको भी मैं सब लोगों को बताऊंगी कि वह कौन है उनकी अकॉउंट में पैसा जार होते हैं आप प्रूफ दें चेहल पे लाएं पिर उसके बाद आपके लिए देखें ना कि चीनी का यकदम बहुरान पैदा कर देना गंदम का बहुरान पैदा कर देना बाकी चीज़ों का हमारी गलती है वह बस ऐसे ही ना जब सारी पॉकेट में उनको पता है पॉकेट में से एक चीज़ा गई है कि प्रामिनिस्टर को मैं हूँ Bernard के इसको इसको प्राइमनिस्टर नहीं कहते हैं करिकार भी तो परामिनिस्टर करस्ट कषra देखाया gobierno ब्यूसे मीरे बड़ा इंपूरिडन कोस्चन सावड़ा इन्डिया के लिए क्लिएक पकिसान को पूछा है पू मैं ये अर्ज करूंगा कि बादशाथ सारी न्याजी साब जो हैं वो दो हजार अठारह स्टंबर में यू एन उमिन नहीं गे नहीं गे ये एक स्वालिया निशान है क्यूंकि हार्ड इशू सा मक्बूजा किश्मीर और अगले सार उन्होंने पुराई मचा दी और उन्होंने से बात की अब ट्रम्प साहब से जो वन और वन मजाकराद ये करते रहें नियाजी साथ जो ऐसा उनको कंटेनर का मज़ा पड़ा हुआ है को वो कंटेनर से उतरते नहीं है वो दो तिन दवानोंने कहा भी कि मेरे घारवालोंने बताया कि आप प्राइम निस्टर हैं जब ड गालर 110 से 156 हो गया नहीं सबको नहीं पता फिर चने की डाल 65 रुपय से 170 रुपय होगी और नहीं सबको नहीं पता अब चीनी महंगी हो रही है नहीं सब मैं आपके खिरमत में अलब कर देता हूं कि चीनी के लिए गन्ना इतना वाफर है किसी रोड पे बीचले जाएंगे जो ट्रालियां ट्रेक्टरों और ट्रकों से वहाँ पर ट्रेवल बलाक होती है जब गन्ना आ रहा है तो फिर बाजशाथ सला51 में चीनी मैंगी करके ग्रीब वावाम को तो तुम मार रहे हो तुम्हें पता है कि हर घर में चिनी का इस्तमाल है और उस चिनी को महंगा करके वो किसे टीम की जे में जाला आ आ सब को जा रहा है वो आप शायद नहीं जानते अगर आप देखेंगे एनक अतार कर तो उनका नाम है जाहंगीर तरीम्षा उनँना ने कहा है वो लिस्ट हमार ना में नहीं है खुसर बुक्तियार का नाम नहीं बड़ा क्लिएर बादशास्टे ने अडिकरेंणे जारी कर दिया है के कि आत्रा माफिया चीनी माफिया और किसी भी केस में हंसों की जोड़ी जो जनुबी सूबा लेने आए थी वो दोनों नहीं शामल हैं तो मेरे बैए अगर वो नहीं शामल तो फिर जो शामल है उसका पता करवाना खदाना खास्ता वो तहकीकात कौन करेंगे इन तहाई दम से क करूंगा आपकी करेंगी ना फरिष्टे करेंगे ना कबरस्तान में सोय हुए लोग करेंगे कुलों नफसन जायकत और माउथ इसलिए मैं अलब करूंगा कि आप नैजी साब मुलक की वजिर्यादम की सीट पर बैठे हुए हैं आप जवाब दे हैं बास्तर साल में कभी भी किसी ने खदाना खास्ता कोई ऐसी गलती वाली बात नहीं की थी कि रियास्ते मदीना का जब हम नाम लेते हैं तो हमारी तुजबान भी जुक जाती है अग्वो इसलिए और वो देखें ट्रम्प के गीत गाने वाले नियाई साब वो चपन करोड शॉरी वो चप्वीस डालर का टैरफ जो है वो इंडिया को ट्रम्प सलामत ने दे दिया है और और यह पैकज आ उनके कहने पर अफगानस्तान को गंदम तो आप जुफ्ट कर रहे हैं और उनके कहने पर हर बात पर आप जुक भी जाते हैं और निरिंदर मूदी के अलेक्शन की कामयाबी के भी आप कहेंगे कि ट्रम्प भी सेकंड टैम उसका जितना द्रूरी है तो इसलिए नियाई सब अब आप ही कौम को बताना होगा आप ही वो डायलग बता सकते हैं कि वहां मकबूजा कश्मीर की अजादी पर क्या बात हुई वहां पर आफगानस्तान की इस्यूज पर क्या करता है इन इस्यूज को भी आपने टेक अप किया कि नहीं किया अगर नहीं किया तो फिर कम अज्कम वह जो बाशादान के लिए आपने और आपके साथ एक रिटायर जजज ने जो बारा या चौदा अरब रपया कठे किये थे वही कौम को बता दें कि वह कहां से आपने ड पजूदा जो वुज़रा हैं वही ठेकेदार हैं शैद आपकी नदर करम से उनकी कमशी एची है और आप दरूर देखें कि वह जागदाव साथ ठेकेदार है नहीं साथ आप कहां करते थे आप फरमाया करते थे कि जब डालर एक रपय महंगा होता है तो प्राइमिनिस्टर होता है जब आई एम एफ हमारे उपर बैठ कर टर्मेंड कोडिशन लगाती है टैक्स बढ़ते हैं तो वह अवाम दुश्मनी है तो आई तो आप आई एम के साथ मजाकरात नहीं कर रहे हैं आप तो फिनांस डपार्टमेंट ही उनकी हैंड ओवर कर दिया है और आप कहते है कहा पर गए भई वो शबर जादी हम कहते थे कि वो टैक्स चोर है आप कहते थे कि मैंने एक बड़े चोर को ले लिया है चोरों को कंट्रॉल करने लिए तो नियाजी साथ अब जो टैक्स अकठा होना था साथ माह में उसमें जो सबातीन साड़े तीन सो अरब का शार्ट फा अवाम से अगर आप नहीं ले सके वो इसलिए लिए आपकी ना एहली है आपने ही कुलेक्ट करने थे आप पोजिशन को तो आप रुजाना कहते हैं अंदर है तो फिर दवारा अंदर कर दो अंदर है फिर दवारा अंदर कर दो मरियम नौासाइबा का आज केस लगावा है बेरूने मुलक के लिए उसके ओपर दरा कुमेंट कर दीजेगा मरियम नौासाइबा ने उनको अलाज के लिए बाहर बेजा और उनका जो टेक अप अपरेट वह का होना था मिया नौासी साब की खायश थी कि उनकी बेटी बीट लेकर इस मजूदा हकूमर ने अल-अलानिया कहा है कि हम उनको नहीं जाने देंगे आज अदालते आलिया में उनकी बिलकुल हिरिंग थी जो पच्चीस फरविश तक जा चुकी है लेकर मैं समझता हूं कि इमरार खांसाब आप और आप के ये जो तबला बजाने वाली टीम है जब बेगम कर्फों बमार थे तो आप इसी तरह में जाकडाया करते थे सब की माँ एक जैसे होती है माँ दबारा नहीं आती स्रासत आती जाती जाती है लेकर मरियम पीबी की वालदा मौत हजात की कश्मकश में थी वो गृफतारी देने तेरा दिलाई को आई थी तोजर च sinners आप तो कौम को दुश्मनी पर ले आए हैं आप तो कौम के साथ भी दुश्मनी कर रहे हैं और आज मुलक की तबाहीं वरबादी का कोई और सुमेदार रहीं डिरेक्ट अमरार खांसफ अप सुमेदार हैं हमारी सहबा कि अखनी एक अपक्रोफद्य हैं हमारी बहादर का खात्मा करूंगा भी उसने खात्मा कर दिया अब आप चाहते से वो वाजब हो आ गया अब आपकी क्या खाश है कि ये जो रिजाना एलुसीज पर लोग जखमी हो रहे हैं अगर बहादर फोर हिमत ना करती तो ये इसका चाहता है आपकी पुलीशिज्म नाकाम है देखे न पाकिस्तानी तो अगर उनके फादर की वाक्टी सीरियस कंडिशन है और ये वाक्टी पाकिस्तानी गौर्णमन ने खुद का है कि जितने भी टेस्ट गएर आते सारा कुछ उनने खुद किया था खुद उनको क्लियर करके बाहर भेज़ जा था तो ये मेरे से बेटर तो मेर भाई ने इसका जवाब दे दिया उनको बहुत शुक्रिया मेरे प्रोग्राम का वक्त बिल्कु खुत हो गया चलते चलते नाजबीन सिर्फ इतना अर्स कर दूँ कि आपस में दुश्मियों की हद तक नहीं आ जाना चाहिए वाकिए इसे ही कह रहे हैं रहना साब कि सियास् आगर अगर आप मुल्के खैर को आए तो दूसरा भी अपने एंगल से मुल्का खैर को आऊगा ऑगा जैसे मैं इंट्रो में का था यह नहीं हो सकता था है नों कभी पकिस्तान और बीसी मुल्क में रहना थे उन्हों थारी विस थे दिर्की से खूश होना है तो मुक्छा ज प्रच्छा थोड़ा ज्यादा हो गया है, लेकिन तुम्हारे एक काम के लिए दो चीज़े लाया है, सफाई के लिए साबुन और महर के लिए पाउडर, है न टू इन वन, इकना मेंड़ा टू इन वन, असल टू इन वन है संदलाइट, सिर्फ नन्यानवे रुपे में, ये देश शानदार सफाई और बीतरी महक थी, संदलाइट टू इन वन, सिर्फ नन्यानवे रुपे में, संदल की महक, सूरज की चमक, नूर में लिपती, चिलती हो। संदल ब्यूटी सूप में मौझूद आंटी आक्सिदंस, ड्राइ और डल स्किन को रिपेर करें, और स्किन को टून करके, आपको देए बेई दाख निखार। जो देखे दिवाना हो जाए, जब हुसन से यो निखलती हो। संदल ब्यूटी सूप जो देखे दिवाना हो जाए। जिन्दगी कितनी रंगीन है, लेकिन इसकी रंगीनी है।